बग़ैर Travel History, बग़ैर किसी हैवी Bank Statement के डायरेक्ट आपको VISA मिलेगा pakistani passport के ऊपर। आप एजेंटों के पास ना जाएं, आपको लाइक किसी भी कंट्री के पहले VISA होने की ज़रूरत नहीं है, कोई किसी किस्म की Bank Statement की भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको, अगर आपके पास फ्रेश pakistani passport है तो मैं आपको तीन ऐसे कंट्री के बारे में बताऊंगा जिनमें आप बग़ैर Bank Statement के जा सकते हैं, बग़ैर Travel History के जा सकते हैं और फ्रेश pakistani passport के ऊपर जा सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने इस चैनल teach visa को सब्सक्राइब नहीं किया, लिहाजा आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल teach visa को आप सब्सक्राइब करें और इन वीडियोस को, इस चैनल के ऊपर जो भी वीडियो अपलोड की जाती है, इन वीडियोस को आगे अपने दोस्तों के साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर किया करें ताकि हर एक दोस्त तक इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। जी तो दोस्तों, बात करते हैं किसी भी कंट्री का, इस वक्त किसी भी कंट्री का VISA अप्लाई करते हैं तो Bank Statement I think होना सबसे इम्पोर्टेंट रिक्वायरमेंट हो चुकी है। लेकिन फिर भी मैं आपको तीन कंट्री के बारे में बताऊंगा जिनका VISA अप्लाई करने के लिए आपको ना ही Bank Statement की ज़रूरत है और ना ही किसी Travel History की ज़रूरत है। अगर आपके पास फ्रेश pakistani passport है, आपने पहले किसी भी कंट्री में ट्रैवल नहीं किया, तो भी आपको इस कंट्री का VISA बआसानी मिल जाएगा। ना ही Bank Statement, ना ही Travel History, visa इंशाल्लाह आपको फिर भी मिलेगा। पहले नंबर पर जो कंट्री है वो है कतर। कतर का आप किसी भी कैटेगरी का VISA अप्लाई करें, business visa, tourist visa, work visa, किसी भी कैटेगरी का VISA अप्लाई करें पाकिस्तान से, तो बगैर Bank Statement के, बगैर Travel History के भी आप अप्लाई करेंगे तो इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट कतर का VISA आपको मिलेगा। और पाकिस्तान से डायरेक्ट फ़्लाइट भी मिलना पॉसिबल है, कम पैसों में भी आप विज़िट कर सकेंगे और अपनी एक अच्छी Travel History बना सकेंगे अमेरिका, यूरोप, कनाडा के लिए। दूसरे नंबर पर जो कंट्री है वो है अज़रबैजान। अज़रबैजान का ई VISA अप्लाई करने के लिए आपको ना ही किसी Bank Statement की ज़रूरत है, ना ही आपको आ, लाइक किसी भी हैवी Travel History की ज़रूरत है कि आपको VISA नहीं मिलेगा। अज़रबैजान का VISA भी आपको आसानी से घर बैठे बगैर एजेंट के मिल जाएगा। और अगर आप अज़रबैजान जाने में इंटरेस्टेड हैं तो लास्ट वीडियो मैंने इसी चैनल teach visa के ऊपर अपलोड की है, उस वीडियो को आप देख लें कि अगर आपके पास दस लाख रुपया हैं, पाकिस्तानी दस लाख रुपया है, तो आप किस तरह अज़रबैजान से आगे आप यूरोप बआसानी जा सकते हैं, बगैर एजेंट के जा सकते हैं, कम पैसों में जा सकते हैं। वो वीडियो को ज़रूर देख लें। तीसरे नंबर पर जो कंट्री है आ, वो कंट्री एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इस चैनल teach visa को सब्सक्राइब किया है तो आप इन कंट्री के बारे में पहले ही जानते होंगे। मैं बात कर रहा हूं Uganda, Kenya, Rwanda, Benin, Tanzania, Zimbabwe, Zambia, Namibia, इन कंट्री की। ये छः ऐसी कंट्री हैं दोस्तों, इनमें किसी भी एक कंट्री में अगर आप लैंड कर जाते हैं तो आप बाकी कंट्री में बॉर्डर क्रॉसिंग करके इजीली अपनी एक अच्छी मजबूत Travel History बना सकते हैं, जो कि बाद में आपके यूरोप का, कनाडा का, अमेरिका का, यूके का visa अप्लाई करने के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित हो सकती है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को देख ले कि किस तरह सिर्फ एक फ़्लाइट टिकट के ऊपर बाकी जितने भी सात कंट्रियां हैं आप उनमें किस तरह ट्रैवल कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे मैं इंशाअल्लाह डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप वीडियोस को देखें, चैनल teach visa को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।